उत्तर प्रदेश में मदरसों का सर्वे किया जा रहा है और ऑलमोस्ट मदरसे को सर्वे पूरा किया जा चुका है। ऐसे में फैक्ट फिगर क्या है, आखिर कितने मदरसे ऐसे हैं जिनका हो चुका है सर्वे और कितने ज़िले ऐसे हैं जो बचे हैं, इन सभी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मदरसा बोर्ड के रजिस्ट्रार हैं जगमोहन सिंह जी। आ, सर, जिस तरीके से हमने सुना था एक महीने पहले से सर्वे शुरू हुआ था, तो सर शुरुआत से लेकर अब तक आ, क्या फैक्ट फिगर्स हैं आपके पास, कितने ज़िलों से आ, सर्वे हो गया है और कितना बचे हैं?
के सभी पिचहत्तर जिलों में सर्वे हो गया है और एक दो चरणों में हम इसे कर रहे थे। पहले तो इसका चिन्हांकन किया गया और फिर जा कर के सर्वे टीमों ने किया है। तो आठ हज़ार चार सौ छियानवे की संख्याओं का संख्या चिन्हीकरण हुआ था और आज की डेट पे सभी आठ हज़ार चार सौ छियानवे मदरसों का सर्वे पूर्ण हो चुका है। और आज इस समय जब हम बात कर रहे हैं पिचहत्तर में से सत्तर जिलों की जो सूचना है वो जिलाधिकारी के माध्यम से शासन में प्राप्त हो गई है। पाँच जिले हैं जो अभी भेजने की प्रक्रिया में है, उसकी अंतिम तिथि अभी पंद्रह नवंबर जो कि कल है वो है, तो कल तक संभावना है कि सभी जिलों से हमारे पास सूचना आ जाएगी।
सर, हमारे पास मदरसे कितने हैं टोटल और उसमें से जो हम अनऑथराइज्ड पाए हैं अभी तक वो लगभग कितने हैं टोटल, वैसे कितने हैं जो ऑथराइज्ड हैं?
नहीं, सोलह हज़ार पाँच सौ सत्रह की संख्या हमारे पास पहले से है और शब्द जो है ऑथराइज नहीं करके उसे अगर हम मान्यता प्राप्त कहें, रिकॉग्नाइज कहें तो सोलह हज़ार पाँच सौ सत्रह रिकॉग्नाइज मदरसे हैं और अभी आठ हज़ार चार सौ छियानवे अनरिकॉग्नाइज मदरसे निकले हैं। तो इन संख्या को अगर जोड़ें तो करीब पच्चीस हज़ार की संख्या उत्तर प्रदेश में मदरसों की निकल के अब आई है। दोनों इसमें शामिल हैं, अनरिकॉग्नाइज्ड और अनरिकॉग्नाइज्ड। जो रिकॉग्नाइज्ड हैं वो सोलह हज़ार पाँच सौ सत्रह हैं जो हमारे पास हमारे रिकॉर्ड में हैं, हमारे पास एक मदरसा पोर्टल है उसमें दर्ज हैं। अब ये आठ हज़ार चार सौ छियानवे और हैं जो मान्यता प्राप्त नहीं है।
सर, जो अभी रिपोर्ट्स जिनकी अभी बची आने को वो कौन-कौन से ज़िले हैं लगभग?
आज तक पाँच ज़िले हैं जो अभी रिपोर्ट अपनी नहीं दे पाए हैं जिलाधिकारी के माध्यम से। उसमें कन्नौज है, उसमें गौतम बुद्ध नगर है, उसमें मैनपुरी है, उसमें हाथरस है और एक जिला गाजीपुर, जिनकी रिपोर्ट अभी हमारे पास नहीं आ पाई है।
सर, ये जो फैक्ट रिपोर्ट्स आपने मांगी थी उनमें क्या बिंदु थे, मतलब इन लोगों से जो मांग की गई थी क्या-क्या पॉइंट्स थे, क्या-क्या आप लोगों ने उनसे डिस्कशन किया है?
नहीं, हमने एक शासन की ओर से ग्यारह बिंदु का एक फॉर्मेट जारी किया गया था। बेसिकली जानना चाहते थे कि मदरसा कब स्थापित हुआ है, मदरसे को कौन चला रहा है, कौन संस्था उसे चला रही है, कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, कितने अध्यापक हैं, मदरसे का जो भवन है वो सुरक्षित है, वहाँ पेयजल की सुविधा है, पानी और बिजली की सुविधा है, शौचालय है, मतलब जो बेसिक सुविधाएँ चाहिए होती है विद्यालय में वो है या नहीं है।
मदरसे की आय का स्रोत क्या है, कि वो कम्युनिटी फंडिंग है या बच्चों से फ़ीस लिया जा रहा है, कैसे इसको चलाया जा रहा है। और साथ के साथ ये देखा जा रहा था कि कौन सा पाठ्यक्रम या कौन सा सिलेबस वो पढ़ा रहे हैं। इसके अलावा एक और चीज़ थी कि क्या कोई और ऐसा बोर्ड या कोई ऐसी गैर सरकारी संस्था है जिससे इनकी संबद्धता है। तो ये ग्यारह बिंदुओं पर हमने इनसे रिपोर्ट मांगी थी।
सर, जो अनरिकॉग्नाइज मदरसे थे, जो आपने रिपोर्ट ली होगी ज़िलों से, तो उसमें से सर उन्होंने जो फंडिंग का ज़रिया आपको दिखाया होगा या एजुकेशन का भवन दिखाया होगा, वो सर उसमें क्या उदाहरण निकल कर आया? मतलब वो लोग किस तरीके से रखते थे, क्या अपना दिखाते थे, सोर्स ऑफ इनकम दिखाते थे या क्या बताते थे आपको?
चूँकि ये कोई जांच नहीं थी, मात्र सर्वे था, तो सर्वे जो है वो पूछ करके होता है कि वो जैसी जानकारी देंगे उसको नोट कर लिया जाता है। तो मैक्सिमम मदरसों से यही निकल के आया है कि वो कम्युनिटी चंदा जो है उससे इसको संचालन किया जा रहा है, ये निकल के आया है।
अच्छा
और जो भवन है, कहीं अपना निजी भवन भी है, कुछ किराए के भवन पे चल रहे हैं। तो बेसिकली आय का स्रोत जो दर्शाया गया है वो चंदा दर्शाया गया है।
सर, पंद्रह तारीख के बाद का क्या आप लोगों का प्लान ऑफ एक्शन रहेगा? मतलब उसके बाद क्या रिपोर्ट शासन जाएगी और आगे क्या होगा?
नहीं, रिपोर्ट तो अभी शासन में ही प्राप्त की जा रही है, हम अपने कार्यालय में कंपाइल कर रहे हैं। उसके बाद ये डेटा हमारे पास आ जाएगा तो उसके बाद वो एक नीतिगत निर्णय है कि इस डेटा से क्या करना है या इस डेटा को कैसे प्रयोग में लाया जाएगा, इसका निर्णय उच्च स्तर पर किया जाएगा। जो निर्णय होगा उसके अनुरूप कार्रवाई की जाएगी।
सर, एक बड़ा सवाल लोगों के भी जहन में है और हमने इस सर्वे के दौरान भी देखा कि जो मस्जिद हैं उस मस्जिद में भी लोग पढ़ाते हैं, तो क्या उसको मदरसे की कैटेगरी में रखा जाएगा कि नहीं रखा जाएगा या उसको रिलीजियस स्टडी बताया?
नहीं, मदरसे जो जो मस्जिदों में पढ़ाया जा रहा है, अगर वो स्कूल या मदरसे के समय के बाद है या सुबह है या शाम को है, तो उसको मदरसे की श्रेणी में नहीं रखा गया है। और लगभग हर मदरसे में, हर मस्जिद में जो मौलवी होते हैं वो बच्चों को उर्दू और अरबी वगैरह पढ़ाते हैं। तो हम उसको स्ट्रिक्टली मदरसा नहीं कह रहे हैं। मदरसा वो है जो जब बच्चे कहीं और रजिस्टर्ड नहीं है, कहीं और नहीं पढ़ने जा रहे, पूरा समय वहीं पढ़ रहे हैं, तो वो मदरसा है। मस्जिदों में जो पढ़ाया जा रहा है धार्मिक एजुकेशन कुछ समय के लिए, घंटे दो घंटे के लिए, उसको मदरसा नहीं मान रहे हैं।
सर, जो अनऑथराइज्ड या अनरिकॉग्नाइज्ड कह सकते हैं जो मदरसे, क्या उनके लिए कोई अभी तक कुछ, अभी तो वैसे मुझे लगता है रिपोर्ट का समय है, लेकिन क्या कुछ आप लोगों ने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उनको किसी तरीके के?
नहीं, अभी कोई इंस्ट्रक्शन नहीं दिए गए हैं। और जैसे मैंने कहा कि मदरसा चलाना उनका अधिकार है, वो चला रहे हैं। और मान्यता लेने के लिए भी हमारे यहाँ ये शर्त होती है कि पहले साठ बच्चे कम से कम पढ़ रहे हों तो एक सौ पाँच की मान्यता ले सकते हैं। यानी पहले आप शुरू करेंगे, आप मदरसा चलाना शुरू कर देते हैं, उसके बाद ही अप्लाई करते हैं। उल्टा नहीं होता कि पहले आप मान्यता लें तब चलाएं। तो एक निश्चित समय तक हर मदरसा जो चलता है वो बिना मान्यता के चलता है, जब तक उसके बाद साठ बच्चे ना हो जाएं। अगर वो आठवीं तक की मान्यता लेनी है तो सौ बच्चे ना हो जाएं। यानी जब तक वो संख्या नहीं आएगी तब तक तो हर मदरसा बिना मान्यता के चलता है। तो बिना मान्यता के चलना कोई अनऑथराइज्ड बात नहीं है या अवैध नहीं है।
है ना। तो उसके बाद ही, चलने के बाद ही मदरसे को मान्यता देते हैं।
सर एक सवाल ये भी था कि जो स्टडी हम लोग कराते हैं, यानी कि जो आप लोग कराते हैं स्टडी, उसमें जो रिकॉग्नाइज मदरसे हैं उसमें एक सिलेबस होता है, लेकिन जो अनरिकॉग्नाइज मदरसे हैं क्या वो उसी सिलेबस को फॉलो करते हैं या वो अपना कोई रिलीजियस स्टडी कराते हैं?
नहीं, अब उसके सिलेबस के बारे में एग्जैक्टली अभी जानकारी नहीं है और यही जानकारी लेने का उद्देश्य था कि बच्चों को कौन सी किस तरह की शिक्षा वहाँ मिल रही है। और यही जानकारी करने के लिए ही सर्वे कराया गया कि वो कौन सा सिलेबस पढ़ा रहे हैं, क्या क्या है उनके यहाँ हो रहा है, क्या सुविधाएं बच्चों को मिल रही हैं, यही था। वो क्या हमारा तो एक पैटर्न है, हमारा एक सिलेबस है और बोर्ड है, बोर्ड की बैठकें होती हैं, बोर्ड अपना सिलेबस तय करता है और बड़ा प्रोग्रेसिव तरीके से सिलेबस को चेंज भी किया जाता है। लेकिन वो अनरिकॉग्नाइज मदरसों में क्या वो पढ़ाते हैं क्या नहीं पढ़ाते हैं, यही जानकारी करना उद्देश्य था कि क्या उनको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा बच्चों को मिल रही है, क्या ऐसा तो नहीं है कि उनके अधिकारों को हनन हो रहा हो, ऐसा तो नहीं है कि अभिभावकों को ये पता ही ना हो कि जिस मदरसे में उनका बच्चा पढ़ने जा रहा है उसकी मान्यता नहीं है। जानकारी ये करना था। तो इसको पब्लिक डोमेन में फिर ये रहेगा तो कम से कम उनका निर्णय जो भी अभिभावकों का हो वो इन्फॉर्म्ड निर्णय होना चाहिए। यानी उनको ये पता होना चाहिए कि हमारा बच्चा जहाँ जाता है वो मान्यता प्राप्त मदरसा है या नहीं है, क्योंकि मान्यता प्राप्त मदरसे से जो सर्टिफिकेट मिलता है उसकी एक वैल्यू होती है, कहीं भी उसको मान्य किया जाता है। जो अनरिकॉग्नाइज होते हैं उनके सर्टिफिकेट की कोई ऐसी वैल्यू ना आगे शिक्षा के लिए हो सकती है ना रोजगार के लिए हो सकती है। तो एक उद्देश्य ये भी था कि कम से कम लोगों को ये सूचना रहे कि वो जो भी निर्णय लें, क्योंकि उनका अधिकार है वो कहाँ कहाँ पढ़ते हैं, लेकिन उनको ये पता होना चाहिए कि जहाँ वो पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पर मतलब उसकी मान्यता है या नहीं है, क्योंकि हर कॉलेज का या डिग्री कॉलेज में भी इस तरह के सर्वे होते हैं, उनकी सूचना यूजीसी के माध्यम से आती है कि ये रिकॉग्नाइज्ड है या मान्यता प्राप्त नहीं है, ये नहीं। तो इन्फॉर्मेशन देना या इन्फॉर्मेशन लेना भी एक उद्देश्य था कि जनता किसी भ्रम में ना रहे, लोगों को कोई ये ना हो कि हमें तो पता ही नहीं था साहब कि ये तो उनकी मान्यता नहीं है, इसका दिक्कत हो गई। तो ये भी जनता के साथ नहीं होना चाहिए, बच्चों के साथ नहीं होना चाहिए।
सर एक लास्ट सवाल है आपसे कि जो मान्यता प्राप्त मदरसे हैं उनके लिए मोटी मोटी गाइडलाइन जो होती है, अगर अनरिकॉग्नाइज हैं तो वो क्या होती हैं कि वो मान्यता के लिए जो पूरा मतलब मानक पूरे करते हैं?
नहीं, देखो, एक तो सबसे बड़ी बात है कि एक तो उनकी शर्त ये होती है कि उनका भवन होना चाहिए, एक सुरक्षित भवन, कम से कम 300 स्क्वायर मीटर जगह उनके पास होनी चाहिए। कमरों का एक स्टैंडर्ड होता है, पंद्रह बाई बीस के कमरे होने चाहिए, यानी यानी कि विद्यालय की तरह जो एक संख्या बच्चों की होती है उसके उनके बैठने लायक प्रॉपर व्यवस्था हो, पर्याप्त उसमें हवा की व्यवस्था हो, लाइट की व्यवस्था हो, तो एक मतलब सुरक्षित भवन होना ये पहली शर्त है। उसके बाद मान्यता लेनी है तो आपको पाँचवीं तक की मान्यता लेनी है तो कम से कम साठ बच्चे आपके पास हों। उसके बाद अगर हाई आपको आठवीं तक की मान्यता लेनी है तो सौ बच्चे आपके पास हों। हाई स्कूल की मान्यता लेनी है तो नाइन्थ और टेंथ मिला करके, या मुंशी मौलवी कहते हैं उसको, पंद्रह पंद्रह दोनों इस तरह पे होने चाहिए। तो इतनी व्यवस्था होनी चाहिए। जब आप इतनी व्यवस्था करेंगे तब आप मान्यता ले सकते हैं। जी।
बहुत धन्यवाद सर आपको बहुत कुछ बताने के लिए। तो हमारे साथ जगमोहन जी मौजूद थे जिन्होंने बहुत ही विस्तार पूर्वक बताया और फैक्ट पे बात की कि आखिर जो मदरसे को सर्वे हुआ है वो किस तरीके से हो रहा है और जो रिकॉग्नाइज मदरसे हैं और जो अनरिकॉग्नाइज अभी हैं वो किस तरीके के मानक होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, इन सभी बिंदुओं पर पूरी तरीके से बात की और ये पिक्चर को भी साफ किया है कि सर्वे के पीछे का मकसद आखिर क्या था। लखनऊ से कैमरा पर्सन संदीप दुबे के साथ आशीष श्रीवास्तव, Aaj Tak.